हलो दोस्तो टेक्निकल एमेटी चैनल पे आप सभी का बहुत पहुत स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम आपसे बात करने जा रहे हैं आईफोन 12 के बारे में इसके बारे में नियूज में कई सारी रिपोर्ट्स और लिक्स निकल कर सामने आ रही थी तो हमने सोचा क्यों मैं इस वीडियो के माधम से आपसे बताओं कि आईफोन 12 में क्या हो सकता है वैसे इस वीडियो में मैं आपको पहले ही बता दू जो भी चीज मैं बताने जा रहा हूं यह बिल्कुल अनॉफिसियल है इसके बारे में जो भी डिटेल्स होगी वह एक-दो महिना पहले जब आ पैनल जोता है सबसे बहतरीन पैनल होता है चाहे वह टीबी में हो या फिर स्मार्ट फोन में हो यहाँ पर एपल के तरब से आईफोन 12 में दिया जा रहा है अब बात करते हैं इस फोन के प्रोसेसर के बारे में इस पर एपल का एफोटीन वाइनिक चीप जो की 5 नैनो मीटर के टेकनोलोजी पर काम करेगा और उमिद जताय जरा है कि यह जो चीप है यह एक 5G वेडियंट को सपोर्ट करता है अब देखिए आने वाले टेम में क्या होता है जब आइफोन 12 लांच होता है तो हमें कौन सा चीप क्या 5G व के बारे में तो एपल खुद का उप्रेटिंग सिस्टम इसमें डाल रहा है आइवेस भी 14.0 वर्जन जो की लेटेस्ट वर्जन हो सकता है अब चले बात कर लेते कैमरा सेटप के बारे में तो आइफोन 12 में आपको हो सकता है ट्रिपल कैमरा सेटप वैसे कही-कही जो है 12 मेगापिक्सल का और तीसरा लेंस है वह भी आपको 12 मेगापिक्सल का ही दिया जा रहा है उसके बाद इन कैमरा के बारे में बता दू यहां पर हो सकता है कि 3D पावर जो आपको लेजर टेक्नोलोजी का इस कैमरा में इस्तमाल किया गया हो अब चले बात कर लेते हैं लॉक का ओप्सन हमें देखने को मिल जाएगा और यहां पर एक और चीज़ एड किया है एपल फिर से इस बार आइफोन 12 में फिंगर्परिंट इन डिस्प्रे में आपको हो सकता है लेकिन अभी यह जो है रिमर्ड है और ऑफिसियल है इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते है तो अब देखे क्या होता है अगे अचले बात कर लेते हैं एक और चीज़ के बारे में जो कि है वाटरपूफ हां आइफोन 12 जो है आपको पुरी तरह से वाटरपूफ होगा जो कि आपको तीस मिनट तक चार मीटर के अंदर पानी गहराई में वह टिक सकता है क्योंकि यह इसट ऐल सेल्शो करता है तो यह सिनकार्टस वरड़ो के बाताव सेयु जैखने को मिलेगा एक जो दूसरा है जो आपको यसी खचले के पार को सपोर्ट करता है अगर आपको यसी माद्च नहीं प्ता है थो मुझे निचे कमेंट करकी जरूर बताइबा अगर आपका ज्या और यहां पर चीज बता दू चुकि आइफोन 12 में आपको बैटरी परफर्मेंस देखने को मिलेगा अब चले बात कर लगते हैं लॉंच के बारे में तो यह आपको September के महिने में लांच होगा है और अपको पता है कि अपर पाल आइफोन को को लॉंच किया जा सकता है उसके बाद अब बात करते हैं इस फोन की प्राइस के बारे में यहां पर रिवाड प्राइस है 74,000 रूपीज तो आप देखिए प्राइस क्या हो सकता है यह प्राइस मुझे जैसा लगता है कि थोड़ा बहुत डिफर कर सकता है लेकिन प्राइस आपको 70 से 75,000 के बीच ही हो सकता है अब आईफून 12 के बारे में आपका क्या कहना है मुझे नीचे कमेंट करके जरूर अगर आप अभी तक मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिके सब बेल आइकन प्रेस कर लिजे मैं आपके लिए हर एक दिन लाता रहूंगा इसी तरह स्मार्टफोन से डिलेटेड जो भी लेटेस्ट जान क्या रहा है वह आपसे से करूं आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बने रही हमारी इस चैनल के साथ और सपोर्ट कीजिए आपकी ही अपनी टेकनिकल रेमेडी फैमिली को